ऐधी पेलेंट तो आज में हध्यू विलीनों का वास्पधाब सबसे पहले देखते हो वास्पधाब होता क्या है वास्प दाब हीला वास्प दाब की Сथय पर डाला गया दाब वास्प के अऊँ द्वारा दरव की सतय पर ढाल अज़ें दाव क्या कह लाता है वास्प słीयल है वास्प सकर यह से नियम उसना जो भूते हैं राउल्ट का नियम है कि JOE ≥ कि अर्भी है यानी एक दरो गभा वास्फिशील है दूसरा दरोग वह भी वास्फिशील है नुद्रो का जो द्रुआ के सथ्रव भास Penga ऑफ रहेगा बास मां तयों रहेगा इस दोनु द्रुआ का गांथ के सम्मद्ध में विज्ञाना उसने एक निया सथिसे राउंड का भी नियम इप एक पर इस से कहते राउंड का तरए ओर-ने नियम के आणसर्ऊ, द्रास कहा दरो इस नियम के अनुसर, किसी वाप्चिल द्रों में किसी अव्यव का आंशिक दाब कुस अव्यव की मोल्विनिके समानुपाती होता है, माना विलियन में दो अव्यव हैं, माना में में दो अवयवया गटक है एक को पहला है वह एक है दूसरे को एव बीमालो एक वह दो माल एव बीमाल एक वह दो माल ठीक है इसका आंशिक दाव अवयू पहला उसका आंशिक दाव क्या माल एव पीवन इसका आंशिक दाव क्या होगा पीट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् उस अविन की मोल बिन के समानेकल पाती होता है कूं प्यता हैं राव्लिट का लियंग माना नीएम महाना दो घोटक 20 v am घोटक 0 रउन दो ऑई पहले सी जिफ़े आफ n पानेस क्या होगा वगा विल गटक का आंशिक्दाव इसकी मोल बिनके समानपार्थी होगा तो राउल्ट के नियम से क्या लिख से चापन पीवन समानपार्थी एक्सवन पीवन समानपार्थी एक्सवन या पीवन बराबर पीवन नोट एक्सवन पीवन नोट एक्सवन या पीवन नोट क्या है सुद्ध अवस्था में आवस्था पीवन क्या है पीवन नोट बराबर सुद्ध अवस्था में आन्सिक दाव यानि विलाय को दोनु अलग लग थे उस कंडिस्वन का आन्सिक दाव सुद्ध अवस्था में आन्सिक दाव ठीक है यह आगा इसी प्रकार में लिसकते हैं समान उपाती लिया पैन नो टू एक स्टू इसविफिन होड इसने आन्सिक दाव या पी नोट टू एक्स दू और यहां पी नोट क्या ए वह इस दौश्था में आन्सिक दाव ठीक है अब बात करें पुल दाव तो कुल दाब बराबर क्या हो जाएगा P बराबर P1 प्लस P2 यह बराब P1 प्लस P2 ठीक, तो अस्ते पास क्या आ गया P बराबर P कुल P कुल दाब P1 प्लस P2 P1 की वल्यू क्या है P1 नोट X1 P2 क्या है P2 नोट X2 प्लस P2 नोट X2 ठीक, यह हो गया दोनों अब अपने कुताएग किसी भी विल्यन की कुल मौल भीन कितनी होती है यानि X1 प्लस X2 बराबर एक, वन विल्यन की कुल मौल भीन कितनी होती है 1 x1 plus x2 बराबर 1 या x1 बराबर क्या लिख सकते हैं 1 minus x2 1 minus x2 तो x1 की जिन वाल्यू रख देंगे तो क्या होदाएगा P फुल्दा फुल्परेशर क्या होदाएगा P not 1 x1 की जिन क्या लिख देंगे 1 minus x2 1 minus x2 plus P not 2 x2 ठीक या P फुल्दाव क्या होदाएगा इसको इसे multiply गुणा करेंगा देगा P 1 not minus P 1 not x2 P 1 not x2 plus इसको एजिटीज लिख देंगे P 2 not x2 ठीक है या P फुल्द बराबर यह क्या होदाएगा हाजी इसमें देखे x2 x2 ठीक होदाएगा तो क्या होदाएगा अपना P 1 not P 1 not is equal to क्या होदाएगा minus x2 into P 1 not plus P 1 not यह minus अंदर रिचिन क्या होदाएगा minus क्या होदाएगा P 2 not P 2 not ठीक है या अपन इस तरह का लिखते हैं पी फुल्द बराबर एक्स टू एक्स तू एक्स तू इसको यहां पर कैंसल कर सकते हैं या P 1 not into इस प्रकार अपन यह अपना है राउल्ट का नियम यह अपने राउल्ट का नियम ठीक है इस समय करते हैं कि किशी वी अव्यूद का आनशिदाब रेक सम्मंद्र है रखता है किसी अव्यूद के सम्मान पाती होता है माना दो गट्टा के 1 वर दो उसका पी 1 इसका प्रेसल जाख पी तू इसकी मोलवज भीन के लिस्ट्व थैप पहले। रावड की निमती क्याती है समीकाट यानि की विल्यां के कुल वास दाब को किसी विल्यां के पुल वास दाब को उस विल्यां के कि मोल अंसे संबंदित किया जा सकता है कि कुल आंसिक्दार को उसे की मोल बेंचे रहे के संबंदित किया जा सकता है यह तो थपना राविट का दियम आज के लिए तने धन्यवाद